अस्सलाम वालेकुम गाइस, होपफुली आप सब ठीक होंगे। गाइस लास्ट वीडियो में uh, जो हमारा lecture नंबर नाइन था उसमें हमने react js स्टार्ट की थी और उसमें हमने पहले तो react को अंडरस्टैंड किया था कि react बेसिकली करता क्या है, हमारे लिए आसानी कहाँ पे क्रिएट करता है। कोई भी फ्रेमवर्क या लाइब्रेरी होती है वो आपके लिए uh, आपके काम को आसान करने के लिए और आपके काम को ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड और वो एक फाउंडेशन प्रोवाइड करती है आपके काम को, ताकि आपका काम जो है वो ऑर्गेनाइज्ड हो और दूसरी चीज़ ये है कि वो जल्दी भी आप कर सकें। लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा कि हमने वनीला जावास्क्रिप्ट पर नॉर्मल जावास्क्रिप्ट के थ्रू हमने एक फंक्शनैलिटी बनाई थी और उसी फंक्शनैलिटी को हमने बाद में कन्वर्ट किया था react पे। बट उस केस में हमने क्या किया था, हमने अपने उसी एच टी एम एल डॉक्यूमेंट के अंदर react को as a C D N add किया था और बैबल को भी as a C D N add करके उसको यूज़ किया था। बट नॉर्मली जब हम कोई बड़ा प्रोजेक्ट डेवलप कर रहे हैं या पूरा एक सिस्टम डेवलप कर रहे हैं वेब के ऊपर, कोई पूरी एप्लीकेशन डेवलप कर रहे हैं, तो उसमें हम नॉर्मली क्या करते हैं, हम react को as a stand alone structure install करते हैं, एक ऐप इंस्टॉल करते हैं और उसको उसमें फिर हम डेवलप करते हैं, उसको स्कैफोल्डिंग बोलते हैं। तो लास्ट टाइम हमने क्या किया था, हमने एच टी एम एल डॉक्यूमेंट में सी डी एन ऐड किया था, लेकिन नॉर्मली हम react C D N add करके नहीं यूज़ करेंगे, बल्कि प्रॉपर एप्लीकेशंस जो हैं वो सी डी एन के थ्रू नहीं बनती। उसके लिए हम प्रॉपर एक react की इंस्टॉलेशन करते हैं, वो आपके लिए एक स्ट्रक्चर क्रिएट कर देता है, फाइल्स क्रिएट कर देता है कुछ, और उन फाइल्स को आप मॉडिफाई करके react ऐप बनाते हैं। ठीक है, उसमें आप सी डी एन्स का यूज़ नहीं करते, और वो करते किस तरह से हैं वो आज वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो अगर आप यहाँ पर जाएँ react की वेबसाइट पे, तो आप लिखें react J S dot O R G, यहाँ पर आप जाएँ गेट स्टार्टेड में, और गेट स्टार्टेड में आप जाकर अगर <clears throat> नीचे आए तो यहाँ पर लिखा आ रहा है create a new React app. हमने लास्ट टाइम किया था add React to a website. ये क्या होता है कि आप किसी भी वेबसाइट के अंदर सी डी एन्स वगैरह ऐड करके react का यूज़ कर सकते हैं, बट ये सिर्फ लर्निंग पर्पसेस के लिए। एक्चुअल एप्लीकेशंस जब डेवलप करते हैं तब हम प्रॉपर react ऐप इंस्टॉलेशन करते हैं। तो उसके लिए आपने जाना है create a new React app. Yes, आप यहाँ पर जाएँ create a new React app, और यहाँ पर ये कमांड आ रही है, आप इसको कॉपी कर लें और कॉपी करके आप कहीं पर भी फोल्डर ओपन कर सकते हैं। मैं इस तरह करता हूँ, दिस पीसी, यहाँ पर डी ड्राइव में चले जाता हूँ और यहाँ पर मैं एक नया यहाँ पर कर लेता हूँ क्रिएट।
शो मोर यहाँ पर एक टर्मिनल ओपन कर लेते हैं। अगर आपको टर्मिनल नहीं आता यहाँ पर ओपन करना तो आप इसी फोल्डर को वी एस कोड में भी ओपन कर सकते हैं, ठीक है। और वी एस कोड के थ्रू मैंने आपको बताया हुआ लास्ट वीडियोस में, मैं अभी के लिए यहीं पर डायरेक्टली टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ। अगर आपके पास गिट बैश इंस्टॉल्ड है तो आपके पास इधर इधर गिट बैश आ रहा होगा। तो आप यहाँ पर वो कमांड कॉपी कर लें, पेस्ट कर दें जो आपने कॉपी की थी। अगर इस कमांड को पहले हम स्टडी करें तो आप नोटिस करें कि शुरू में लिखा आ रहा है N P X. N P X basically क्या है, जब आप नोड जे एस इंस्टॉल करते हैं तो एन पी एक्स एक टूल है जो नोड जे एस जब आप इंस्टॉल करते हैं तो नोड जे एस अपने साथ साथ एक, एक और टूल इंस्टॉल करता है, उसका नाम है N P M, node package manager. उसके साथ साथ इसने एन पी एक्स भी इंस्टॉल कर दी है जो कि नोड पैकेज मैनेजर की ही एक्सटेंशन है। हम उसका यूज़ करके react का प्रोजेक्ट जनरेट कर सकते हैं। तो N P X create react app my app यहाँ पर हम लिख देंगे, अभी के लिए मैं कहता हूँ फर्स्ट react ऐप, एंटर करें आप। ये थोड़ा टाइम ले सकता है जी। <clears throat> तो गाइस इंस्टॉलेशन हो गई है। यहाँ पर आप देखें तो सबसे पहले यहाँ पर सारी कमांड्स कुछ लिखी आ रही हैं, ये हम बाद में डिस्कस करेंगे। बट वो क्या कह रहा है, we suggest that you begin by typing C D, मतलब उस डायरेक्टरी के अंदर चले जाएं। उस डायरेक्टरी में जाने के लिए सी डी, सी डी मतलब change directory, first react app, उसको ओपन कर लें। यहाँ पर मैं इसको क्लियर कर देता हूँ टर्मिनल को, और यहाँ पर इस तरह करते हैं कि टर्मिनल बल्कि क्लोज कर देते हैं और इस प्रोजेक्ट को हम विजुअल स्टूडियो कोड में खोल लेते हैं। तो उसमें खोलने का क्या तरीका है, आ, हम ये पाथ कॉपी कर लेते हैं, वी एस कोड में जाते हैं, कंट्रोल यहाँ पर हम जाएंगे फाइल फोल्डर, मैं पाथ पेस्ट कर देता हूँ, सेलेक्ट फोल्डर। यहाँ पर मैं थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ, ठीक है। और वन बाय वन हम सबसे पहले ये फाइल्स देखेंगे, लेकिन उससे पहले पहले प्रोजेक्ट को स्टार्ट करके देखते हैं कि प्रोजेक्ट दिखता किस तरह का है, जो डिफ़ॉल्ट प्रोजेक्ट react ने जनरेट किया हमारे लिए। तो प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने के लिए आप कमांड रन करेंगे npm start, enter करेंगे। और कुछ टाइम ले सकता है, बट ये जैसे ही स्टार्ट होगा ब्राउज़र में ऑटोमेटिकली वो ओपन हो जाएगा। Let's wait. जी, तो आप देख सकते हैं कि मेरी स्क्रीन पर ये कुछ फंक्शनैलिटी आ रही है। ये बेसिकली डिफ़ॉल्ट react ऐप है जिसमें सिर्फ ये एक लोगो आता है, बैकग्राउंड कलर, थोड़ी सी सी एस एस लगी हुई है और नीचे कुछ टेक्स्ट लिखा आ रहा है और ये डॉक्यूमेंटेशन का लिंक है उनकी वेबसाइट का। तो ये एक बेसिक react ऐप है, इसमें और कुछ भी नहीं है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बेसिकली हॉट रीलोडिंग होती है। अब वो कह रहा है कि edit S R C app dot J S. अब क्या होगा, हॉट रीलोडिंग क्या होता है कि जैसे ही आप किसी फाइल में चेंज करते हैं वो ऑटोमेटिकली अपडेट भी कर देता है ब्राउज़र में। आपको रीस्टार्ट करने का या रिफ्रेश करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो अगर यहाँ पर आप जाएँ, ये देखें, ये जो लिखा आ रहा है यहाँ पर, ये वही लिखा आ रहा है जो ब्राउज़र में लिखा आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर इसको चेंज कर दूँ, मैं कहता हूँ इसको ख़त्म करते हैं, फर्स्ट react ऐप, ऐसे ही सेव करूँगा, टर्मिनल रिफ्रेश होगा, ठीक है, सेव किया, टर्मिनल रिफ्रेश हुआ, और अगर ब्राउज़र में जाएं तो आप देखें यहाँ पर ऑटो रीलोड हो गया वो। तो एक तो ये चीज़ थी। दूसरी चीज़, अगर मैं इसको खाली कर देता हूँ, सेव किया, तो आप देख सकते हैं सारा कंटेंट गायब हो गया स्क्रीन से, ठीक है। दूसरी चीज़, ये एक डॉट जे एस की फाइल है, आप नोटिस करें ऐप डॉट जे एस, और इसके अंदर ही उन्होंने इमेज को भी इंपोर्ट किया हुआ है, इसके अंदर ही उन्होंने सी एस एस भी इंपोर्ट की हुई है। ये आपको थोड़ा सा अजीब लगेगा, but at the same time this is very interesting कि ये हो किस तरह से रहा है। ये हम लेटर ऑन डिस्कस करेंगे कि ये कैसे होता है, बट डायरेक्टली क्या हुआ हुआ है कि directly app dot C S S की फाइल इंपोर्ट कर ली गई है इस एच टी एम एल के लिए, अपनी react ऐप के लिए। तो क्या होगा कि ऑटोमेटिकली ये सी एस एस अप्लाई हो जाएगी आपकी क्लासेस जो भी लगाई हुई हैं आपने यहाँ पर। तो उस तरह से लोगो इंपोर्टेड है और लोगो एज अ फाइल यहाँ पर इंपोर्टेड है, logo dot slash logo dot S V G, और ये एस वी जी जो है ये यहाँ पर पड़ी होगी, ये देखें आप एस आर सी के अंदर ये एस वी जी है। अगर आप इस एस वी जी को ब्राउज़र में ओपन करें तो let me open it up, तो ये देखें ये react का लोगो है जो यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। तो ये लोगो उन्होंने किस तरह लगाया, सिंपली उन्होंने इंपोर्ट करके एस आर सी में वो एज अ वेरिएबल लगा दिया है। तो डायनामिकली कर्ली ब्रैकेट्स ओपन करके, अगर आपको लास्ट लेक्चर याद हो तो मैंने कहा था कोई भी वेरिएबल जे एस एक्स के अंदर कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर आउटपुट करवाते हैं हम। तो इसने क्या किया, यहाँ पर कर्ली ब्रैकेट्स लगा के उसमें लोगो डाल दिया, तो ऑटोमेटिकली लोगो जो है वो एस आर सी में इमेज के टैग पे लग जाता है। तो एक तो ये है react का जो हम सेटअप देख रहे हैं ऐप डॉट जे एस के अंदर कंपोनेंट है, बट इसको मैं अभी के लिए क्लोज कर देता हूँ और हम फ्रॉम स्क्रैच इसको देखते हैं, ठीक है। इसको क्लोज कर देते हैं। बाय द वे, अगर आप ये कहें ना ये एनिमेशन किस तरह आ रही है, तो ये एनिमेशन प्रॉबेबली ये ऐप लोगों की क्लास यहाँ पर लगी है। तो अगर आप सी एस एस की फाइल ओपन करें तो ये देखें यहाँ पर ऐप लोगो पे एनिमेशन लगी हुई है, ठीक है। सी एस एस एनिमेशन अगर आपने स्टडी किया हो तो यहाँ पर app login from zero degrees to three sixty degrees और यहाँ पर इन्फिनिट ट्वेंटी सेकेंड्स का टाइमर लीनियर लगी हुई है एनिमेशन, ठीक है जी। तो खैर ये था कुछ। अब इस तरह करते हैं, हम वन बाय वन सारी डायरेक्टरीज की बात करते हैं। सबसे पहले जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है बल्कि let's go from like bottom, ये readme.md की फ़ाइल आ रही है। अब readme.md की फ़ाइल बेसिकली क्या करती है, ये फ़ाइल के अंदर आप मार्कडाउन लिखते हैं, जो कि एक एडिशनल लैंग्वेज है HTML के अलावा। जिस तरह HTML एक मार्कअप लैंग्वेज है, HTML का फुल फॉर्म होता है ना हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, तो MD जो होता है उसको कहते हैं मार्कडाउन। मार्कडाउन भी एक मार्कअप लैंग्वेज है जिस तरह HTML है, बट मार्कडाउन लैंग्वेज हम नॉर्मली डॉक्यूमेंटेशन या डॉक्यूमेंटेशन वगैरह के लिए यूज़ करते हैं। तो ये जो आप यहाँ पर देख रहे हैं readme.md की फ़ाइल में, ये बाय डिफ़ॉल्ट आती है जब आप react का प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं, लेकिन आ, ये नॉर्मली हेल्पफुल रहती है जब आप गिट रिपॉजिटरी बनाते हैं। तो उसके अलावा normally this is not used, but visually जब हम इसको देखते हैं तो अगर मैं इसको कंट्रोल शिफ्ट पी करूं, uh, मेरे पास मार्कडाउन, ये देखें मार्कडाउन ओपन प्रीव्यू, ठीक है। तो ये देखें इसी फाइल का प्रीव्यू ओपन हो गया है यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो प्रीव्यू है ये बेसिकली उस फाइल का प्रीव्यू है जो फाइल मैंने यहाँ पर ओपन की हुई है, ठीक है। मतलब अगर मैं कंट्रोल शिफ्ट पी करूँ, markdown open preview to site, ये देखें अगर मैं यहाँ पर कोई चेंज करता हूँ तो ये देखें राइट साइड पर आपको यहाँ पर चेंज होता नजर आ रहा है, ठीक है, अवेलेबल। तो ये क्योंकि डबल हैश है तो ये एक हेडिंग है, ठीक है, ट्रिपल हैश है तो ये एच थ्री है, वन हैश है तो ये एच वन है। तो ये इस तरह से काम करती है। खैर इस वीडियो में हमें मार्कडाउन कवर नहीं करनी, बट मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि ये विजुअली जो है ये फाइल यूज़ की जाती है फॉर डॉक्यूमेंटेशन। तो इस फाइल को अभी के लिए आपको अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत नहीं है, इसको एज इट इज़ पड़े रहने में। फिर दो इंपॉर्टेंट फाइल्स आपको नज़र आ रही हैं, package JSON and package lock JSON. ये बहुत इंपॉर्टेंट फाइल्स हैं। नॉर्मली ये दोनों फाइल्स ही आपकी गिट रिपॉजिटरी का पार्ट बनती हैं, और जब भी आप अपना react का प्रोजेक्ट किसी को कॉपी करके देंगे, मतलब कि ये react का प्रोजेक्ट है, आप जब उसको फाइल्स कॉपी करके दे रहे हैं किसी दूसरे डेवलपर को, तो आप नोड मॉड्यूल्स नहीं कॉपी करते, आप बाकी सारा कुछ कॉपी कर लेते हैं। नोड मॉड्यूल्स, आप कहेंगे यार नोड मॉड्यूल्स अगर मैं कॉपी नहीं करूंगा तो प्रोजेक्ट तो ख़राब नहीं हो जाएगा? प्रोजेक्ट ख़राब हो जाएगा, लेकिन हम नोड मॉड्यूल्स इस वजह से शेयर नहीं करते क्योंकि नोड मॉड्यूल्स का जो फोल्डर है उसका साइज़ बहुत ज़्यादा होता है, तो उसको कॉपी करना और फिर किसी और जगह पे जाकर पेस्ट करना उसमें टाइम लगता है। तो इस वजह से हम क्या करते हैं, यहाँ अपलोडिंग में टाइम लगता है, तो इस वजह से हम क्या करते हैं, हम नोड मॉड्यूल्स को स्किप कर देते हैं और ये बाकी फोल्डर्स कॉपी करके दूसरे डेवलपर को दे देते हैं। अब दूसरा डेवलपर नोड मॉड्यूल्स को रीजनरेट करता है यूजिंग these two files. ये दो जो फाइल्स हैं इसमें डिपेंडेंसीज, बेसिकली नोड मॉड्यूल्स का फोल्डर क्या होता है, इस प्रोजेक्ट की तमाम डिपेंडेंसीज जो होती हैं, react की जो इंटरनल इम्प्लीमेंटेशन है, जो उसकी लाइब्रेरी है react की जो कोर है, या react के कोर की जो डिपेंडेंसीज हैं, तमाम जो हमारे react फ्रेमवर्क की डिपेंडेंसीज हैं या हमारे प्रोजेक्ट की डिपेंडेंसीज हैं, वो नोड मॉड्यूल्स के फोल्डर में रहती हैं।
ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं जाऊँ तो आप देखें react का फोल्डर आपको नज़र आएगा। ये देखें react की जो कोर है वो यहाँ पर आपको नज़र आएगी। तो ये फोल्डर के बगैर आपका फ्रंट एंड नहीं चल सकता, लेकिन अगर आप किसी दूसरे डेवलपर को ये भी फोल्डर भेजेंगे तो टाइम बहुत लगेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा आ रहा है कि ये फोल्डर 273 एम बीज का है, ठीक है। अगर प्रॉपर्टीज़ में जाएं तो ये फोल्डर 273 एम बीज का है, साइज ऑन डिस्क 315 एम बीज। इसको कैंसिल करें, लेकिन अगर बाकी का प्रोजेक्ट आप देखें जो कि नॉर्मली हम कॉपी पेस्ट करते हैं किसी दूसरे डेवलपर को देने के लिए, उसका साइज आप देखें तो सिर्फ 1.2 एम बी है, which is nothing at all. तो ये चीज़ आपने ज़हन में रखनी। अब दूसरा डेवलपर नोड मॉड्यूल्स को किस तरह रीजनरेट करेगा? यूजिंग these two files, क्योंकि इन दो फाइल्स में आपकी तमाम डिपेंडेंसीज का ट्रैक रखा जाता है। जो भी आप डिपेंडेंसी इंस्टॉल करते हैं वो आप एनपीएम के थ्रू इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ ज़रा। अगर कोई नई डिपेंडेंसी मैंने इंस्टॉल करनी है तो मैं लोडैश, आपने शायद सुना हो, या आपने जेक्वेरी, नॉर्मली हम react के साथ जेक्वेरी इंस्टॉल नहीं करते, लेकिन अभी के लिए चलें इस तरह करते हैं, लोडैश या मोमेंट एक लाइब्रेरी है, ठीक है। तो अगर मैं ब्राउज़र में जाऊँ, मोमेंट जे एस एन पी एम, यहाँ पर आप देखें ये एक लाइब्रेरी है फॉर डेट्स। तो ये देखें कितने ज़्यादा डाउनलोड हैं इसके। तो this is a very popular library जो हम ऑलमोस्ट हर प्रोजेक्ट के अंदर डेट्स के लिए यूज़ करते हैं जावास्क्रिप्ट के प्रोजेक्ट्स के अंदर। तो ये बेसिकली है कि आप डेट्स को फॉर्मेट कर सकते हैं, डेट्स को वगैरह वगैरह। तो ये फॉर एग्जांपल मेरा प्रोजेक्ट है, मुझे उसमें ज़रूरत है इसकी, तो मैं N P M I moment, या आप कर सकते हैं N P M install moment, तो ये डिपेंडेंसी इंस्टॉल कर देगा आपके प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं एंटर करूँ तो ये देखें उसने यहाँ पर भी ऑटोमेटिकली पैकेज डॉट जेसन में मोमेंट ऐड कर दी है। और एट द सेम टाइम अगर आप नोड मॉड्यूल्स में जाएं तो आपको यहाँ पर भी मोमेंट नज़र आएगा। लेट्स सी, यस, ये है मोमेंट का फोल्डर, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। यस, तो मोमेंट का फोल्डर आपका यहाँ पर भी एग्जिस्ट करता है। तो अब क्या होगा कि हम नोड मॉड्यूल्स नहीं भेजेंगे दूसरे डेवलपर को। अगर मैं इसको अभी भी डिलीट कर दूं ना, लेट्स सी, पहले ये क्लोज कर दूं यहाँ से, इसको डिलीट कर देते हैं नोड मॉड्यूल्स को। It might take some time क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा फाइल्स होती हैं, इस वजह से हम शेयर भी नहीं करते इसको। इवन जब गिट रिपॉजिटरी पे हम, क्योंकि नॉर्मली अगर आप अच्छे प्रोसेस को फॉलो कर रहे हैं तो आप कोड कॉपी करके दूसरे डेवलपर को नहीं देंगे, ठीक है। मतलब कि यूएसबी ड्राइव वगैरह के थ्रू या ईमेल के थ्रू आप उनको कोड शेयर नहीं करेंगे। आप क्या करेंगे, आप एक गिट रिपोजिटरी बनाएंगे गिटहब के ऊपर या बिट बकेट के ऊपर या गिट लैब के ऊपर, मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं। आप वहाँ पर गिट रिपोजिटरी बनाएंगे और वहाँ पर अपना कोड पुश करेंगे। गिट किस तरह से काम करता है, मैं कोशिश करूँगा कि उसके लिए एक एक्स्ट्रा वीडियो बनाकर हम अपलोड कर दें as as a crash course. तो मैं कोशिश करूँगा वो हम बना लें और उसको आप देख के देख लें कि गिट पर किस तरह से कोड पुश किया जा सकता है। बट अभी के लिए वो इंपॉर्टेंट नहीं है, अभी के लिए हम फोकस कर रहे हैं react पे। And later on in this course मैं ट्राई करूँगा कि हम अपने वर्क फ्लो के अंदर गिट को भी इनकॉर्पोरेट करें, ठीक है। तो ओके, तो हमारी डिपेंडेंसी इंस्टॉल हो गई हुई है और हमने सॉरी हमने नोड मॉड्यूल्स का फोल्डर डिलीट किया, तो अब हमने उसको रिक्रिएट करना है। और ये जो सेटअप आपको नज़र आ रहा है, यही सेटअप दूसरे डेवलपर्स के पास भी यही सेटअप होगा, ठीक है। तो npm i, क्योंकि उनके पास नोड मॉड्यूल्स नहीं होगा ना जब आप उनको कोड भेजेंगे, तो वो किस तरह से रीजनरेट करेंगे नोड मॉड्यूल्स को, npm install click करेंगे तो नोड मॉड्यूल्स रीजनरेट हो जाएगा, ये देखें, ठीक है। तो this might take a few minutes, तो let's wait. इस दफ़ा जल्दी इंस्टॉलेशन हो रही है क्योंकि लास्ट टाइम जब इंस्टॉलेशन हुई थी तो जो डिपेंडेंसीज थी वो npm ने कैश कर ली थी, ठीक है, उसने कैश कर ली थी, तो आप जब री इंस्टॉल किया तो जल्दी हो गया। क्लियर कर लेते हैं। तो ये तो हमारा क्लियर हो गया कि नोड मॉड्यूल्स क्या होता है, पैकेज जेसन, पैकेज लॉक क्या होता है। फिर आपकी फोल्डर आता है पब्लिक का, ठीक है। एसआरसी पे जाने से पहले लेट्स डिस्कस पब्लिक। पब्लिक में अगर आप जाएं, ठीक है, तो इसमें कुछ ऐसे एसेट्स आपको नजर आएंगे जो आपकी बेसिकली वेबसाइट के, नॉर्मली आप पब्लिक में कोई नई चीज़ ऐड नहीं करेंगे, बट अगर आप पब्लिक में जाएं, सबसे पहली फाइल ये है जो इंपॉर्टेंट है, index dot H T M L. तमाम ऐसे रिसोर्सेज जो आपने अपनी index H T M L file के साथ लिंक किए हुए हैं, मतलब कि ये देखें, ये इधर आइकन लगाया गया है, ठीक है, फेविकॉन डॉट आइकन, ठीक है, यहाँ पर लोगो लगाया गया है एप्पल टच आइकन के लिंक के ऊपर, मतलब कि फेविकॉन वगैरह उसका, ताकि प्रॉपर्ली यहाँ पर मैनिफेस्ट ऐड किया गया जो कि प्रोग्रेसिव वेब ऐप्स के लिए किया जाता है, ठीक है। आ, नीचे आए, टाइटल है यहाँ पर, रूट है। मैं अभी के लिए यहाँ पर सारे कमेंट्स रिमूव कर देता हूँ, बल, बल्कि कमेंट्स से पहले हम ये देख लेते हैं। ये देखें, ये फेविकॉन की फाइल कहाँ से आ रही होगी, ये देखें, इसके शुरू में पाथ लगाया गया public dollar public underscore U R L dollar. ये एक कीवर्ड है, आप कह लें, जो react जब आपका प्रोजेक्ट बिल्ड करेगा, जब हम डिप्लॉयमेंट के लिए react का प्रोजेक्ट बिल्ड करते हैं तो उसके अंदर वो पब्लिक यूआरएल को चेंज कर देता है इस डायरेक्टरी के पाथ के साथ ऑटोमेटिकली। तो आपको खुद ये नहीं करना पड़ता, मतलब डॉट स्लैश वगैरह, ये ऑटोमेटिकली पब्लिक डायरेक्टरी का यूआरएल लगा देगा यहाँ पर आपकी आसानी के लिए। और ये फाइल जो है favicon dot ico, ये आप देखेंगे उसी डायरेक्टरी में एग्जिस्ट करती है। यहाँ पर इसको ओपन करते हैं तो ये फेविकॉन आ रहा है, ठीक है, ये लोगो आ रहा है, ठीक है, ये दूसरा लोगो आ रहा है, और मैनिफेस्ट डॉट जेसन ये भी एक फाइल है जो पी डब्ल्यू ए के लिए उसने यहाँ पर ऐड की हुई है। पी डब्ल्यू ए क्या होता है doesn't matter right now, but यह है कि यहाँ पर कुछ डिफ़ॉल्ट सेटअप उसने आपके लिए किया हुआ है। uh, यहाँ पर देखें, notice the use of public, ये देखें उसने टेक्स्ट भी लिखा हुआ है, notice the use of dollar public underscore URL in the tags above, it will be replaced with the URL of the public folder during the build. Only files inside the public folder can be referenced from HTML। मतलब कि इसके अंदर सिर्फ वो फाइल्स लगाई जा सकती हैं जो पब्लिक डायरेक्टरी में हैं। अगर आप कोई फाइल उठा के एसआरसी में डाल देते हैं और इंडेक्स डॉट एच टी एम एल में उसका लिंक लगाने की कोशिश करते हैं तो इट विल नॉट वर्क, ठीक है। तो आपने मेक श्योर करना है कि इंडेक्स एच टी एम एल में जो फाइल आप लिंक करें वो पब्लिक में ही एग्जिस्ट करती हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक और लाइन लिखी हुई है, अनलाइक फेविकॉन डॉट आइको और favicon dot ico, public URL favicon icon will be will correctly will work correctly both with client-side routing and non-root public URL. Learn how to configure a non-root public URL by running npm run build. खैर, this is not really important to know right now, but ये है कि आपको आइडिया हो गया होगा कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। index.html के अंदर आप लिंक करते हैं। अब आप ये कहेंगे कि index.html की हमें ज़रूरत ही क्या है। एक्चुअली हमारी index.html फाइल जो है वो बेसिकली टेम्पलेट फाइल होती है आपकी react ऐप के लिए, ठीक है। तो आपकी जो भी react का कोड है वो इंजेक्ट होता है इस डिव के अंदर। आपको याद होगा अगर आप लास्ट वीडियो दोबारा देखें तो उ-, उसमें भी हमने एक डिव बनाई थी जिसमें हमने अपना कोड इंजेक्ट किया था। ये भी वैसे ही है, ठीक है। react इस स्ट्रक्चर में, ये जो सारा स्ट्रक्चर आपको नजर आ रहा है, इस केस में ऑटोमेटिकली react जब रन होगा, मतलब कि आप अगर स्क्रीन पे जाएं तो ये जो आपको नजर आ रहा है, ठीक है, हमने डिपेंडेंसीज, ये एरर इस वजह से आना है क्योंकि हमने डिपेंडेंसीज ख़त्म की थी। We need to restart the server, फिर वो ठीक काम करेगा, ठीक है। आप देख सकते हैं अब ठीक हो गया। खैर, तो ये जो मैंने लास्ट वीडियो में किया था कि हमने एक डिव बनाई थी और उस डिव में हमारा कोड इंजेक्ट होता है, ये बिल्कुल वही हो रहा है यहाँ पर, बट इस केस में react ऑटोमेटिकली हमारा कोड इंजेक्ट करेगा जब उसका कोड रन होगा ब्राउजर में, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली डिव के अंदर हमारा react के कंपोनेंट्स को इंजेक्ट करता जाएगा। और यहाँ पर आप देखें जिस तरह मैंने कहा है this file is only a template for your for your React app. तो यहाँ पर देखें, this HTML file is a template, sorry, this HTML file is a template. If you open it directly in the browser you will see an empty page, ठीक है, क्योंकि इस ब्राउजर, इस HTML document में कोई कंटेंट नहीं है, कोई चीज़ नहीं है, ठीक है। You can add web fonts, meta tags और analytics to this file. The build setup step will place the bundled scripts into the body tag. To begin the development, run npm start or yarn start. To create a production build, run npm run build. खैर ये सारा, आ, सिर्फ पहली दो लाइंस जो हैं वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना कि HTML file जो है बाय डिफॉल्ट इसमें कोई कंटेंट नहीं होता and this is used only as a template for your React app, ठीक है। टेम्पलेट का मतलब यूआई नहीं है, टेम्पलेट का मतलब कि स्ट्रक्चर, ठीक है। अब इसके अंदर अगर आप एक चीज़ देखें, फॉर एग्जांपल आप बूटस्ट्रैप का सीडीएन लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर बूटस्ट्रैप का सीडीएन लगा सकते हैं, ठीक है। डोंट नो कि अगर मेरे पास वो है, फॉर एग्जांपल मैं एक सीडीएन लगा देता हूँ। सीडीएन जो आप यहाँ पर लगाएंगे, अगर आप बूटस्ट्रैप का सीडीएन लगाते हैं तो आप ऑटोमेटिकली अपने कंपोनेंट्स के अंदर, ये कंपोनेंट मैंने आपको दिखाया था, इस कंपोनेंट के अंदर आप बूटस्ट्रैप की क्लासेस यूज कर पाएंगे ऑटोमेटिकली। अगर आप सीडीएन index.html में लगाते हैं तो इट विल स्टार्ट वर्किंग, ठीक है। तो एक तो ये चीज़ मैंने आपको बतानी थी, होपफुली यहाँ तक आपको क्लियर है कि पब्लिक डायरेक्टरी क्या करती है। नॉर्मली इंडेक्स HTML file में आप कुछ भी नहीं करेंगे, ठीक है। आप सिर्फ जो चंद चीज़ें आप इंडेक्स HTML में करते हैं वो ये होती हैं कि आप यहाँ पर जाके बूटस्ट्रैप का हो सकता है सीडीएन ऐड कर लें, ठीक है, ठीक है। हो सकता है आप यहाँ पर जाके गूगल फॉन्ट्स का यूज़ करते हुए आप पॉपिंस या कोई भी फॉन्ट ऐड कर लें और वो फॉन्ट फिर आप यहाँ पर अपने कंपोनेंट्स के अंदर या सीएसएस के अंदर जो एसआरसी में एग्जिस्ट करती होगी आप उसके अंदर उसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। पब्लिक डायरेक्टरी के अंदर हमारा react का कोई कोड नहीं होता, कोई जेएसएक्स नहीं होती, कोई इस तरह की चीज़ नहीं होती। हमारी जो भी react का कोड होगा वो हमेशा एसआरसी में होगा। तो खैर अब हमने पब्लिक डायरेक्टरी का डिस्कस कर लिया है, let's go to SRC now. SRC में अगर आप देखें आपको काफ़ी फाइल्स नजर आएंगी, बट जो इंपॉर्टेंट फाइल है सबसे पहले वो है index.js। This is the entry point of your React app. यहाँ पर आप देखें कुछ डिपेंडेंसीज बाय डिफॉल्ट इंपोर्टेड हैं, बट अगर आप यहाँ पर आए ये देखें सबसे पहले उसने एक बेसिक सीएसएस इंपोर्ट किया है, ठीक है। तो ये सीएसएस बेसिकली आपकी पूरी react ऐप पे अप्लाई होगी क्योंकि ये ग्लोबल लेवल पे होती है। Index.js आपका सबसे टॉप लेवल कंपोनेंट होता है, टॉप पे जो कंपोनेंट होता है, ओवरऑल जो ऐप को रैप करता है। इस कंपोनेंट में जो भी सीएसएस अप्लाई होगी वो पूरी एप्लीकेशन में अप्लाई होगी, ठीक है। और इसके अंदर हमने ये देखें एक और कंपोनेंट इंपोर्ट किया हुआ है जिसका नाम ऐप है, जो हम डिस्कस कर रहे थे, जहां पर हमने पैराग्राफ चेंज किया था। तमाम जो कंपोनेंट्स होंगे वो एसआरसी में ही एग्जिस्ट करते हैं, एसआरसी से बाहर नहीं हो सकते। आप एसआरसी के अंदर एक नया फोल्डर बना के उस, उसको कह सकते हैं फॉर एग्जांपल कंपोनेंट्स, ठीक है, और उसमें आप आ, कंपोनेंट्स ऐड कर सकते हैं, बट एसआरसी के बाहर नहीं आप कुछ कर सकते react के केस में। पब्लिक में आप पब्लिक वाला कोड ऐड कर सकते हैं, लेकिन जो react को react से रिलेटेड कोड है वो एसआरसी में ही जाएगा, ठीक है। खैर आगे चलते हैं। यहाँ पर आप देखें तो उसने सबसे पहले एक रूट नोड क्रिएट किया। ये क्या कर रहा है डजेंट मैटर, बट यहाँ पर ये क्या कर रहा है कि get element by ID root ID get कर रहा है। अब रूट कहाँ पर डिफाइंड था, आईडी जो थी इंडेक्स एचटीएमएल में, उसने वहां से रूट आईडी पकड़ ली है, डिफ पकड़ ली है, और उस डिफ के अंदर एक react का रूट एलिमेंट क्रिएट किया, ठीक है। react का एक रूट एलिमेंट क्रिएट किया है, विच डजेंट मैटर कि वो क्या है, लेकिन वो क्रिएट कर रहा है, ये जानना ज़रूरी है। और उसके बाद उसने उस रूट कंपोनेंट के अंदर रूट जो क्रिएट किया था उसने एलिमेंट, उस रूट के अंदर रेंडर कर दिया है ऐप कंपोनेंट को। ये स्ट्रिक्ट मोड क्या है, you can ignore it for now, but strict mode basically क्या करता है, जावास्क्रिप्ट का स्ट्रिक्ट मोड जो है, जावास्क्रिप्ट में एक और चीज़ होती है जिसको कहते हैं स्ट्रिक्ट मोड। React और स्ट्रिक्ट मोड बेसिकली कुछ आ, उस तरह की प्रैक्टिसेस को एनेबल कर देता है आपके चिल्ड्रन कंपोनेंट्स के लिए। तो ऐप के अंदर वो एनेबल हो गया, तो ये ओवरऑल एनेबल कर रहा है उस चीज़ को। खैर अगर आप ऐप कंपोनेंट अब ओपन करें तो ये ऐप कंपोनेंट रेंडर हो रहा है थ्रू इंडेक्स डॉट जे एस और इंजेक्ट कहाँ पर हो रहा है, रूट के अंदर इस मेथड के थ्रू। तो यहाँ होपफुली आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा कि react ऐप में किस तरह से इंजेक्शन होती है। अगर आप यहाँ पर एक नया कंपोनेंट, फॉर एग्जांपल मैं इसको हटा देता हूँ सारी चीज़ों को और मैं यहाँ पर कह देता हूँ होम पेज। मैं एक नया कंपोनेंट बनाना चाहता हूँ जिसका नाम होगा होम पेज, ठीक है, और मैं यहाँ पर उसको इंपोर्ट कर लेता हूँ, import home page from dot slash home page dot J S X. You know you don't need to type dot J S X. खैर यहाँ पर कर दिया, लेकिन ये इंपोर्ट सिंटैक्स जो है ये मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, बट बेसिकली मैं होम पेज इंपोर्ट कर रहा हूँ होम पेज की डायरेक्टरी से, ठीक है। मैं यहाँ पर एक नई डायरेक्टरी हो सॉरी फोल्डर बना सकता हूँ home page dot J S X, sorry the directory is the extension is going to be dot J S. मैं आपको बताऊंगा बाद में कि कब आपने इस डायरेक्टरी का नाम जे एस एक्स रखना है, फोल्डर का नाम, और कब इस फोल्डर का नाम आ, कब इस फोल्डर का नाम जे एस होना चाहिए, कब इस फोल्डर के एंड पर जे एस एक्स होना चाहिए। खैर ये आप देखें मैंने यहाँ पर होम पेज बना लिया और यहाँ पर मैं अब इसको एक्सपोर्ट कर दूंगा, एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट होम पेज, ठीक है। अब ये समझने की अभी ज़रूरत नहीं है, इसकी डिटेल में हम जाएंगे। मैं बेसिकली आपको ये दिखाना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर एसआरसी की डायरेक्टरी में हम किस तरह से काम करते हैं, समझने की ज़रूरत नहीं है, आप बेफिक्र हो जाएं। मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताऊंगा कि ये बेसिकली इंपोर्ट एक्सपोर्ट सिंटेक्स है क्या, ठीक है। सेव किया, यहाँ पर ये होम पेज आ गया, इसको सेव करते हैं।
और रिफ्रेश करें तो देखें ये चल रहा है। अगर मैं इसको कमेंट आउट कर दूं, ठीक है, और रिटर्न कर दूं एच वन, कहता हूँ हेलो, तो आप देखें अब हेलो लिखा आ रहा है यहाँ पर। लेकिन अगर मैं होम पेज रिटर्न करता हूँ तो होम पेज यहाँ पर नजर आएगा, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चरिंग जो है ये किस तरह से काम करती है, I will explain that later, but hopefully आपको समझ आ गया कि ये किस तरह काम कर रहा है। ओके, बाकी ये है कि इंडेक्स डॉट जे एस और ऐप डॉट सी एस एस, ये कुछ फाइल्स इस तरह की हैं react के अंदर ना, ये जो हमने सेटअप किया Create React हब के थ्रू, इसमें सपोर्टेड होता है कि आप कोई भी C S S file create करें और directly C S S file import कर लें। आपको यहाँ पर C S S file create करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको index dot H T M L में लिंक ऐड करने की ज़रूरत है, ठीक है, जो हम पुराने तरीके में करते थे, हमें वो करने की ज़रूरत नहीं है। हम डायरेक्टली यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हैं सी एस एस। मतलब कि most of the time, ninety percent of the time a React developer जो है, एक React डेवलपर जो है वो जावास्क्रिप्ट का ही यूज़ कर रहा होगा या सी एस एस लिख रहा होगा। एच टी एम एल जो है वो उसने सिर्फ जावास्क्रिप्ट की फाइल के अंदर ही एज जे एस एक्स ही लिखनी है, ठीक है। तो होपफुली आपको यहाँ तक क्लियर हुआ। उसके अलावा यहाँ पर आपको कुछ फाइल्स नज़र आएंगी, ऐप टेस्ट, इसको आप इग्नोर कर दें, ये test develop, test driven development में हम यूज़ करते हैं for testing, unit testing, integration testing और इस तरह की चीज़ें, बट फॉर now आप इसको इग्नोर करें। यहाँ पर अगर आप जाएं तो ये एस वी जी फाइल पड़ी हुई है। ये एस वी जी फाइल आपको याद होगा कि हमने होम पेज में इंपोर्ट की थी, जो कि originally app dot J S में था कोड, उसमें लोगो को इंपोर्ट किया गया था और यहाँ पर उसने लगाया था। तो ये, ये एक तो चीज़ हो गई, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर पी एन जी फाइल्स भी ऐड कर सकते हैं, S V G, P N G, J P G, C S S, ठीक है। नॉर्मली इस फोल्डर में तीन तरह की टाइप्स होंगी, C S S files, JavaScript files और P N G, S V G images वगैरह। आप जेसन फाइल्स भी रख सकते हैं, वो भी आप यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हैं जेसन को डायरेक्टली। बट खैर ऐप टेस्ट को आप इग्नोर कर दें, not important right now. C S S का मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है, कोई भी सी एस एस आप यहाँ पर लिखें आप उसको इंपोर्ट कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। किसी भी कंपोनेंट के अंदर आप उसको इंपोर्ट कर सकते हैं। लोगो, ये एक फाइल थी S V G file, this is also something you can import directly in like app dot J S, sorry home page dot J S में जाएं, ये देखें एस वी जी फाइल को इंपोर्ट किया गया था और इमेज टैग के एस आर सी में लोगो लगा दिया गया था। तो इस तरह से आगे चलते हैं। यहाँ पर आप देखें तो एक फाइल नजर आएगी report web vitals. This is also not really important right now. ये बाय डिफॉल्ट वेब वाइटल्स जो होते हैं, लाइट हाउस वगैरह, परफॉर्मेंस मैट्रिक्स के लिए। ये आपका होता है सेटअप हो रहा होता है इंडेक्स डॉट जे एस में, ये देखें report web vitals. This is not really important but ये बाय डिफॉल्ट लगा आता है, आप इसको लगा रहने दें, कोई मसला नहीं। यहाँ पर आप देखें क्या लिखा आ रहा है, if you want to start measuring performance in your app pass a function to log results, for example report web vitals console dot log. अगर आप यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग पास कर दें तो let's go to the browser and let's see what happens. ये देखें, इसको ओपन करते हैं, इसको ओपन करें तो ये देखें आपको परफॉर्मेंस के बारे में बता रहा है, ठीक है। फर्स्ट कंटेंट फुल पेंट, कितना टाइम लगा था पहली दफ़ा स्क्रीन रेंडर करने में। खैर फिर दूसरी इंफॉर्मेशन ये आ रही है, फिर ये आ रही है, नेविगेशन की टाइमिंग आ रही है, लार्जेस्ट कंटेंट फुल पेंट आ रहा है, ठीक है, परफॉर्मेंस इवेंट टाइमिंग और उसकी टाइम आ रही है। खैर this is not important, web vitals लगे रहने दें, लेकिन you don't need to change anything here, इसको एज इट इज़ रहने दें। रिपोर्ट वेब वाइटल्स की फाइल भी पड़े रहने दें। फिर एक सेटअप टेस्ट की फाइल आ रही है, दिस इज बेसिकली ये आपके टेस्ट जो हैं उनको सेटअप करती है। ये भी अभी इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि अभी हम टेस्टिंग पर फोकस नहीं कर रहे। इनिशियली हम ये देखेंगे कि react ऐप हमने किस तरह से बनानी है। तो फिर एक फाइल आ जाती है गिट इग्नोर, ये लास्ट फाइल है, ठीक है। और इस फाइल में बेसिकली क्या हो रहा है, कुछ फाइल्स इस तरह की होती हैं जो हम गिट पर पुश नहीं करना चाहते, गिटहब के ऊपर या बिटबकेट के ऊपर। जब हम उसको यूज़ करेंगे तो मैं आपको इस फाइल के बारे में और बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए जो डिफ़ॉल्ट सेटअप आता है इस फाइल का, उसमें अगर आप नोटिस करें तो कुछ फाइल्स एक्सक्लूडेड हैं, ठीक है, और इसमें से ज़्यादातर फाइल्स एग्जिस्ट भी नहीं करती। बट ये देखें नोड मॉड्यूल्स का जो फोल्डर है वो एक्सक्लूड किया गया है और वी एस कोड भी उसकी हाईलाइटिंग कम कर देता है, ठीक है, हाईलाइट नहीं हुआ हुआ। तो इस वजह से ये डायरेक्टरी जो है जो गिट इग्नोर में शामिल होती है, ये गिटहब के ऊपर या बिटबकेट के ऊपर भी पुश नहीं होती, ठीक है। और एक तो ये चीज़ हो गई। फिर एक और डायरेक्टरी होती है बिल्ड की डायरेक्टरी। ये बिल्ड की डायरेक्टरी आपको अभी नज़र तो नहीं आ रही, लेकिन react को जब हम अपनी react ऐप डेवलप कर लेते हैं तो हम एक बिल्ड क्रिएट करते हैं, ठीक है। बिल्ड क्या होता है, npm run build, ये आपके लिए बिल्ड क्रिएट कर देता है। और बिल्ड जब क्रिएट करेगा तो आप नोटिस करेंगे यहाँ पर एक नया फोल्डर क्रिएट होगा बिल्ड का। ये देखें बेसिकली वो क्या करता है, आपके एसआरसी डायरेक्टरी का सारा कोड उठाता है, पब्लिक डायरेक्टरी का सारा कोड उठाता है और उस कोड को कंबाइन करके एक इस तरह की फाइल्स क्रिएट कर देता है जो फाइल्स आप डिप्लॉय कर सकते हैं सर्वर पे। आपको याद होगा लास्ट लेक्चर में मैं, मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि जावास्क्रिप्ट के अंदर जेएसएक्स लिखना पॉसिबल नहीं है, ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं हो सकता ना कि हम डिप्लॉय नहीं कर सकते react को। डिप्लॉय तो करना चाहिए ना, डिप्लॉय करने के लिए तो हम react ऐप बना रहे हैं, कल को हमने उसको डोमेन पे रखना है, लाइव करना है उसको। तो जब हम बिल्ड क्रिएट करते हैं, बेसिकली जावास्क्रिप्ट react क्या करता है, react की जो बिल्ड की जो स्क्रिप्ट है बिल्डिंग करने की, जो आपके लिए बिल्ड क्रिएट करती है, वो क्या करती है, तमाम जावास्क्रिप्ट को कन्वर्ट कर देती है, तमाम जेएसएक्स को कन्वर्ट कर देती है नॉर्मल जावास्क्रिप्ट में। और ये किस तरह से होता है, अगर आपको याद हो लास्ट लेक्चर में मैंने बैबल का यूज़ किया था और आपको डेमो दिया था उसका। ये बिल्कुल बैबल का ही यूज़ करते हुए ये फाइल्स को कन्वर्जन करता है। कन्वर्जन जो है, फॉर एग्जांपल आप जेएस की फाइल में जाएं, react का कोड इसमें कन्वर्ट होता है, ये इसके अंदर, और ये this is not readable at all, क्योंकि आप इसमें कभी चेंज नहीं करते, ये सिर्फ डिप्लॉयमेंट के लिए कोड जनरेट किया गया। बट बिल्ड फोल्डर की आउटपुट और आपके एसआरसी फोल्डर की या बाकी के आउटपुट जो है वो सेम होगी, ठीक है, ये चीज़ आपने याद रखनी है। खैर, that was all for this video guys. I think आपको सारा समझ आ गया होगा कि react का फोल्डर स्ट्रक्चर क्या है, react के सारे फोल्डर स्ट्रक्चर की आपको आइडिया हो गया होगा कि कौन सा फोल्डर क्या करता है, गिट इग्नोर क्या है, नोड मॉड्यूल्स हम क्यों नहीं पुश करते, ठीक है, बिल्ड की डायरेक्टरी हम क्यों नहीं पुश करते, बिल्ड भी हम नहीं पुश करते क्योंकि बिल्ड का भी साइज बड़ा होता है। That is something that we create on the server itself, तो डायरेक्टली सर्वर पे क्रिएट की जाती है ये फाइल। उसके बारे में मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगा, बट होपफुली आपको ये सारा समझ आ गया कि react का स्ट्रक्चर कैसे होता है। नेक्स्ट वीडियो में बाय the way आपको ये भी अब मैंने बता दिया था कि जो कमांड है, मैं दोबारा टाइप कर देता हूँ, react project को रन करने के लिए जो कमांड है वो है create React app, React project create करने के लिए, और आप उसको कुछ भी कह सकते हैं, फॉर एग्जांपल शॉपिंग ऐप, ठीक है, मैप्स, कोई मैप से रिलेटेड ऐप बना रहे हैं, मैप्स, सर्चिंग, समथिंग, कुछ भी हो सकती है। तो इस तरह से आप ऐप क्रिएट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में गाइज हम देखेंगे कि इसी स्ट्रक्चर को यूज़ करते हुए हम एक छोटी सी एप्लीकेशन बनाएंगे using a different concept within React. कुछ कॉन्सेप्ट हम स्टडी करेंगे और इसी स्ट्रक्चर को for the following videos React से रिलेटेड जो होंगी हम इसी स्ट्रक्चर को फॉलो करेंगे। Thank you so much guys, next video में बात होती है। अल्लाह हाफिज़।